सब्सक्राइब कीजिए लर्ण बेसिक्स को और बैल ऐकन को दबाईए कुछ नया सीखने के लिए हलो दोस्तों तेवा फिर साब का बहुत स्वागत है मैं हूँ विश्व तो आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं कि माइक्रोसॉफ वर्ड में मिजर्मेंट की यूनिट कैसे चेंज करते हैं फॉर एक्जामपल आप देख सकते कि यहां ले आउट टैब में इंडेंट कमांड आपको यहां पर दिख रहा है अब इंडेंट की यूनिट आप देख सकते हैं सेंटीमीटर में दी हुई है अब टैब आपको यहां पर मिल जाएगा इस पर क्लिक करिए तो जब आप इसमें क्लिक करेंगे तो नीचा को बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे हमको जाना है ऑप्शन में यह रहा ऑप्शन ठीक है ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो वर्ल्ड ऑप्शन का विंडो ओपन हो डिस्प्ले में यहां पर यह रहा यूनिट चेंज करने का option फिलाल यह centimeter पर है इसके drop down पर click करेंगे तो आपको कई सारे option देगा आप millimeter में कर सकते हैं या inches में कर सकते हैं for example हम inches में करके देख लेते हैं इंचेस पर हमने click किया और नीचे से okay बटन आपको यहां पर दिख रहा है ठीक है इस पर click कर दीजिए तो आप देखेंगे कि जो indent में जो measurement की यूनिट थी वो inches में आ गई यह देखेंगे इंचेस का sign है ठीक है जीरो के जस्वगल में यह inches का sign है